लेकिन अभी आज का दिन गजब का दिन है और आज हम शुरुआत करेंगे अपने प्रधान मंतरी मोदी जी की अलगार के साथ यानी यानी मोदी जी की अलगार अब की बार चार सो पार सुमिद भाई वेलकम टू तु दू शो और जैज़े शियाराम रादे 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 महे करते हैं ये तो हम कहते हैं मोदी जी की यलगार आपकी बार चार सो पार पारलिमेंट के पटल पे नए पारलिमेंट के स्थल पे सबको बताते हुए सबको दिखाते हुए सबको जताते हुए देखे महेज भाई मैं आपको कह रहा था तीन सो सतर भाजपा का नंबर है तीन स तगडल इंडिये के तो मैंने आपको जिन भी बोला था महेज बहुत तो मुझे दिख रही चार सो पचीस अठाइस तक मुझे नंबर जाता दिख रहा है नंबर लगबग लगव उतना ज़रा पता नहीं क्या महा काल की नंबर मेरे कभी गलत नहीं जाते तो यह हो गया और अ सवा चार सो में चाहो तो कॉंस्टूशन ही बदल दो अब बहुत सी प्रैवेट लिम्टेड कंपनियों की दुकाने होंगी बंद परमनंट ताला लगेगा पलाजा ताला अपनी हिचापी से खुलने वाला पलाजा ताला जब यह लगा अब सोचिये लोगों के दिलों पे क क्या चुरिया चल रही होंगी क्या चुरिया चल रही होंगी बहुत गजब बोला मोदी जी ने और यह जब भजवा बोलती है पारलिमेंट के पटल पे बोलते हैं मानिनी प्रधान पत्री बोलते हैं his words matter his words count opposition के खे में में ऐसी हड़कंप है ऐसी हड़कंप है अगर आप कुछ आपको बताऊं वक्त भी देखिए अब 400 वाला अगणा तो डन है 400 वाला अगणा डन होती अब इंडिया इलाइन्स का सूपड़ा साफ है इंडी एलाइन्स की क्यों इंडिया इंडिया अबजिप्टिव गया मैंने आपको जिन बता था नितेश भावु गए समझी तो अच्छा हुआ यह गए अब तो हमने यह कर देंगे हम यह कर देंगे अब कुछ आपको पॉइंट बता दे तो मोटे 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 ओटा क्या हुआ पहला पॉइंट जी उन्होंने सबसे पहले उन्होंने बोला देखो जी सेंगोल आया सेंगोल की पीछे प्रोसेशन लगा और उन्हों ने का भाई यहां जब मैं उसके साधा है तो मुझे ऐसा नहीं लगा जब मैंने देखा रिकॉर्डिंग बहुत अद्बुत लगा तो क्या मतलत है हिंदू वे आफ लाइफ हिंदू लाइफ सनातन सब्बिता संस्कृति हिंदू तन हिंदू मन हिंदू यह और जिसके इर्मन मेराम नहीं उसका यहां कोई काम नहीं जिसको बांच आये तो हमारे सराकों पे बैढ़ जाए नहीं समझ आए तो वागा बोडर निकल जाए पोला उबर प्रकर आजा की सरवज्ँती वागा बोडर कंफर्म कर चूपा हूं कोई WITH लाइफ और रे जिस तो हिंदू राश्ट्री को होगे, हिंदू राश्ट्री और अब मैं ये जो हम अब हम यूसीसी पर बात करेंगे उसमें एक बहुत important point है उवह आपको बताओग dan प्रैक्ट क्लिकलv हंदू राश्ट्री है और जो हमारा सहविधान है on और च्जनल सहविधान याद रखे ना उसमें सोशलिस्ट है ना उसमें सेकुलर है और भागवान सावेदान के तिसरे पन्ने पर कौन बैठे है खुद भागवान श्री ना भजरंग महादेव है तो भाई अब मुझे बता ही अब क्या हम क्या मुझे मिनार पर चड़ चड़ के बोलेंगे के हिंदू बोले कोई देखिया मेरे को भी बोलना अच्छा नहीं लग रहा अब मैं देखो एक कहावत है महिज भाई कहते हैं सोए हो जगाओ सोए हुए को जगाओ अंदे को दिखाओ अब जिसकी आँखे भी ठीक हो और आंके खोल के भी ना मैं उसको जगा सकता और उससे दिखा सकत दूसरी बाद अपोलियों पे विंग का बान चला गया है विंग का बान वाला बात क्या बोला आप अब दशकों तक यही बैठे रहेंगे दशकों तक भई बला बोला आप तुम भाईया पहले तुम दशकों तक इस साइड बैठे रहे अब दशकों तक वहां बैठोगी अ अब जब मैं इने कहता था 29 की तयारी मत करो 34 की तयारी करो गलत हूं मैं 44 की तयारी करो राहूल भी या चावालिस की अच्वालिस की तयारी करो मुझे अधिल्ला से बहुत प्यार है क्या करूए बहुत त्यार हैं से तो उन्हें उन्हें इतने बड़े लेडर हैं क्या बात करें महेश भाई देश के इतने बड़े लीडर आप करें क्यों है प्यार देश नहीं चलेगा उनकी बहुत क्या बात करें इतने बड़े लीडर है इतने बड़े खांदान से आते हैं देखे कम से कम चोवानिस तक तो वेट करना पड़ेगा तो महेंज भाई कुछ कुछ ज्यादा बात नीए बीस एक साल है प्रभू की इच्छा है बीस साल को नहीं होगा और यह तो भी युवा है यह सारे नेता भी युवा है समझ रहे ना युवा है यह वाली बात तीसरा का उन्होंने का पुलाई जो कॉंग्रेस है ना कॉंग्रेस इसने परिवार के प्रेंगा पाटी का ही बड़्टादार कर दिया पाटी का ही सत्यानाश कर दिया एक प्रोड़क को कितनी बार रिलांच करोगे रिलांच करोगे रिलांच करोगे रिलांच करोगे रिलांच करोग तो अब ऐसी है तो यह जो यह जो रिलाउंच करने की कोशिश है किया था भाईया इन से राजनीती नहीं होगी अब महेश भाई आपने वीडियो देखा भी पहले स्वीमार राउल गांडी जी भाईया बड़े भाईया हमारे आदर है उनका अब ऐसे ना देखिया हमें पहले कुटे के विशकुट क्हिला दिए यह में विश्कुट को कुट्य के के विश्कुट को खिला रहा यह में कांग्रेस के वर्ग're को काना दिल कितना अधार है कितने महाल हो गई है मतलब ऐसे मान के बाद भी कॉंग्रेस में रहते हैं उनकी पार्टी ने हिंदू धर्म संस्कृति सब्धिता का सबसे मड़ा महा कुंब भागवान श्री नाम की प्राइद प्रतिष्टा में नहीं गए तब भी राहूल गांदी के पीछे चलते हैं मैं आपको साधर प भी तीसरी चीज़ उन्होंने बूला बहुले कि आप परिवारवार्ट की बात कर तो यह अमिट-षा राज-ञज gनकी बात आई उन्हों में बोला अमिर्शाव राजनाथ सिंग की कोई political party है क्या परिवारवाद वो है जब आपके परिवार के लोग केवल politics में इसलिए चुने कि वो परिवार से आते हैं वो एक परिवार party को चलाता है अगर एक परिवार के दो तीन चार लोग आते हैं वो परिवारवाद तो हमारे परिवारवाद की definition भी क्लियर कर दी अब यह दुसरा तीसरा बात जो थी बात उन्होंने बुला यार कॉंगरस की जो कॉंगरस को सुस्त party कॉंगरस के काम करने का तरीका सुस्त है बुला जैसे आप बताईए आज कितनी सड़के मरी इनके टाइम में कितनी बनी आ कितना के टाइम में कितना हुआ कि आज जो इन्होंने 67 एर्स में लगबग 65 साल में जितने उन्होंने लपी जी कनेक्शन दी है उससे ज्यादा मैंने 8 साल में दे दिये किरे कॉंगरस होता तो देश की तर्की भी सुस्त होती और कुछ 30 साल तक मातें बहें ने दुआ में ख कर चला है आयुषमान कैंसल मिक इंडिया कैंसला आतो निर्वर बारत कैंसल जो भी भाजबला है जो भी देशित का कामला है कैंसल कैंसल की राजदीती आपने चला दी और भागवान श्री राम का नियोता भी आपने कैंसल कर दिया ऐसा नहों जनता जनारदन आपको कैंसल क यह जो मैं आपको कह रहा था कि कोई बड़ी बात नहीं को इस नाराएन का अपमान किया है और जनता आपको इस नाराएन के लिए कभी शमा नहीं करेगी बिल्कुल clear वक्त तब वे था और ये भी होला कि कोई बड़ी बाद नहीं हो सेथा कुछ दिन बाद कांगरस वाले विस्टर गैल्री में बैठी हो आप समझे लिए विस्टर गैल्री चाहा आप झिसे हम झेसे लोगा तो विस्टर गैल्डरी में ते कॉंग्रेस वाले पहुँच सकते राहूल वह्या जिन्दा बाई जीतेगा राहूल वह्या जीतेगा अब 244 पी जीतेगा चावण में जीतेगा ये नारे में नहीं था जीतेगा उमीद उसने उन्होंने के बाद एक बात बता ली फिर फिर ये बात वी देश में इतनी तरकी हुई ये हुआ ये हुआ ये हुआ तो फिर जीडीपी की बात आई तो उन्होंने बोला कि भाई मोदी के टेन्योर में अगले स्थर्म में विल बी इन टॉप फ्री एक्नॉमिस अफ देवल ये मोदी की गारंटी तो कोई बोला कि होना ही था ये तो खुदी होना था तो मोदी जी बड़ा अच्छा पॉइंट लिया का बोले इवार मैं दोजार चोदा में जब तुम्हार इंटर्म फाइनान्स मिनिस्टर जो आपने अपको भ्रमाण के सबसे बरे अर्थ शास्तरी सबजते हैं आप समझें किसकी तरह बशारा है श्रीमान पीत चाट्य दंदरब जी की जरा उन्होंने कहाई इंडिया इंडिया इस अल्रीट इन्ट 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 इकनॉमि पर घ साल में करके दिखा रहे हैं दस साल होगे दो साल में नुम्बर पहुंचेंगे और महेज भाई आने वाले सतरा सालों पे कहां पहुंचेंगे मुकेशंबानी जी का आगड़ा याद है मतलब कहां यह प्लाइन में उतना टैम लगा रहे हैं हम करेंगे पैंतिस्ट इन्ट की छे सो गुना ज्यादा सिक्स टाइम्स मोर यह है भाजपा की सोच यह भाजपा के विजन जब मैं कहता था मोदी जी 50 साल को सोचते जब लोग करे रहे सुमित भाई क्या बोल रहों अंडर जे नवच वाल नहरू ने एक बार लाल किले की प्राचीर से बोला क्या आपको पता है हम तानी आलसी हैं हम काम नहीं करना चाहते हैं इसलिए अमरीका यूरॉप और रूस हम से आगे एक बात बताएए मैं हर चीज भालूँगा पर हिंदुस्तानी को आलसी हो के नहीं हिंदुस्तानी कमा नहीं मानूँगा अरे आप कैसे प्रखान मंत्री है अपनी जन्ता को आलसी कह रहे हैं अपनी जन्ता को निकमा कह रहे हैं और यह है मांसिख दुरबलता यह हैं इमपेरिलियल्स्म क्योंकि मैंने सूट कोरता ही पहना है मैं आकसफुर्ड लोग पड़ा है जबुरी है दोना पड़े है अब ये देखे ये थे नहरू जी उसके बार आंगे इंद्रा जी पर इंद्रा जी क्या बोलती है हम लोगों में self confidence नहीं है एक कहता आलसी हो दूसरा कहता self confidence नहीं हो और सोनिया जी और राहूल जी का तो को पता ही है राहूल और सोनिया जो रा सब को पता है अब यहां से एंक जो पारवन रखते थे वह बावना रखते थे बारत पारत मुझे नहीं पत था और मुझे एक और चीज बो लिए बहारत जो यहां पहुछ ना पहुछेगा ला ईद आएगा इसमें आने हाले हजार सालों का नीव रखी जाए इसलिए अगले टर्म जाना जरूरी है मोदी जी का जीतना जरूरी है और बड़े बड़े लौ लाएंगे बड़े अर्श शैट्रिंग फेर बदल किये जाएंगे और जो मैंने आपको बोला था मेरा नमाने आगस्ट के आसपास आएंग तो जो मेरी थी वही आप माले जी उसी के आसपास आएंगे तो भाई आप फेर बड़े लिए तयार हो अन्य था ओला उबर सब पर करो यह और इंपोर्टन चीज जिसने देश को लूटा है उसको देश को लोटाना पड़ेगा जिसने देश को लूटा उसको देश को लोटाना पड़ेगा मैं हर एक से वापस लेकर रहूंगा और हरे गर करन अरजुन जाएंगे एक एड़ी और एक सीवी आई देखिए मैं आपको महिश भाई शुरू से क्यानों एड़ी सीवी आई क्या है आपने समाज से पैसा लूटा हजारो करोड़ की यह रहा है अब एड़ी ने आपके उसको कर ली तो समाज का पैसा समाज में आपस गया नहीं है देश का पैसा अब किसी क्या पांच-पांच-पांसो करोड़ का कैश मिल रहा है अब मुझे बताइए लालू यादा किये के 2000 करोड़ की संपत्ती करी परीव जब की गई है अगर उस पूरे परिवाद की तंखा निकाले आज तक इसकी 120 नहीं होगी जब इतने तंखा मिली नहीं संपत्ती का से बनाईए अगर ऐडी ने तो तक लीफ का है दिक्कत कहाँ भई इडी ने वही किया नहीं कि अन्य करना है जिस नागरेगो, कोट ने एक चोर गोशच्ः किया गिया है उस चोरों का महिमा मंदल कर रहे, उसको आधर्श बना रहे और यही उओाओ को दे रहे हो आगे, इसी भारत की बादारो यओाओ की ये नहीं चलेगा, चोरों का महिमा मंदल बरदाश नहीं है आप समझ को इशार रखता है वहाँ करन अबजुन पहुच नहीं है दस दस गंटे पूछ आ चुई है और एक और जो और है important एक चीज़ उन्होंने बोला बोला भाई ऐसा है जो देश को तोड़ने की बात कर रहे हैं आजकर ये नौर सौध उनको कड़ी च दूटने की बात मत करना और ये वो लोग करें जिनके एडिया के केसी केस है जिनके घर मौटन ऑफ कैश मिलता है तो उनको भी बहुत कड़े शब्दों में चहतावनी दी गई है मुझे लगता है मोधी जी जब को आपकी बार आएंगे ना लाइल कैमरा एक्शन सारा यही ह होना तो यह ऐसी प्रवरत्ती वाले जो लोग है इनके पास समय का में और मज़े की बात मेरे दिल को ठटक देने वाली बात मैंने आपको बोली नहीं यह सब तो अच्छी बात बोला हमारी पॉल्सी जो है नो टेरर एंटॉक्स उसको दुनिया मानती है हाई अल्ला काफिरो यूट्यूबर लिप्स्टिक लेर पॉलिट दुबई की लाली और अमेरिका का काज लगा के आते थे न हमें तो ट्रेंड कर लो हमें तो एंड कर लो गंजा जादी टेकला जादी फेस कट यह फ्रेंच कट जादी सब को बोल दिया पैसा नहीं मिलेगा अब आप देखे का क सब्सक्राइब कर देखे कर दो आपने पैसे नहीं मिलेगा अब